Realme 12 Pro versus Honor X9b का डिटेल्ड कैमरा कंपैरिजन जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में प्रॉमिस किया था is here. Selfies, main lens, day time, night time, photos, video, stabilization, सब चीज की टेस्टिंग मैंने आप लोगों के लिए कर ली है। एंड बाय द वे, अगर आप इस चैनल पर न्यू हो तो भाई मैं हूं ऋतिक फ्रॉम gizbot. ऐसी डिटेल्ड टेस्टिंग अगर आपको पसंद है तो भाई सब्सक्राइब कर लो, एकदम फ्री है और मेरे लिए काफी मोटिवेटिंग भी। अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधे कैमरास की टेस्टिंग पर। डे लाइट सेल्फी पोर्ट्रेट में तो भाई क्लियर फर्क है स्किन के रंग में भी एंड इवन जैकेट के। ऑनर में थोड़े फीके फीके कलर्स हैं, वहीं रियलमी के इवन दो बूस्टेड हैं कलर्स पर काफी प्लीजिंग टू आईज लग रहे हैं। ऑल्सो पीछे के स्काई का कलर चेक करो, honor X9 भी मेंटेन नहीं कर पाया, वहीं realme 12 Pro ने बूस्ट किया है स्काई के कलर को, थोड़ा एक्स्ट्रा ब्लू लग रहा है पर रिटेन कर लिया उसने कलर को। नॉर्मल मोड में सेल्फी के कलर्स आप खुद चेक करो, मुझे नीचे कमेंट्स में बताओ कितना फर्क लग रहा है आपको दोनों में ही। वैसे नॉर्मल मोड में ऑनर भी स्काई को रिटेन कर लेता है, पर जैसे ही बात आती है पोर्ट्रेट सेल्फीज की तो honor X9 भी यार थोड़ा फिसल जाता है। Overall day time selfies definitely Realme की बेटर है, कलर वाइज भी एंड शार्पनेस वाइज भी। मेन लेंस में भी पोर्ट्रेट मोड में कलर्स में दोनों में फर्क है। Honor X9 भी क्लोज टू नेचुरल रख रहा है और रियलमी थोड़ा वार्म टोन दे रहा है। बाकी ऑनेस्टली 2x में भी सेम ही सीन था, शार्पनेस रियलमी की बेटर थी, कलर वाइज इस पिक्चर में ऑनर ने बढ़िया निकाले हैं एकदम। लेकिन लेकिन लेकिन
भाई यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो, अब मैं फ़ोटो क्लिक करने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने क्लिक करी, एक और फ़ोटो क्लिक करी। यहाँ पे बोके मैंने ऑन पहले से ही कर रखा था, एफ वन पॉइंट फोर पे सेलेक्टेड था, पर जब मैं इमेज में देख रहा हूँ यहाँ पे बोके बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा है, बहुत हल्का सा बोके है, 1.4 ये आसपास भी नहीं लग रहा।
अब ये जो बैकग्राउंड ब्लर वाली चीज है, मैंने काफी सारे पोर्ट्रेट्स क्लिक किए मेन लेंस से, पर ये दिक्कत मेरे को जरूर फेस हुई। हो सकता है मेरे डिवाइस में प्रॉब्लम हो। Honor, if you are watching this video, please थोड़ा सा क्लैरिफाई करो कि क्या ये इस पर्टिकुलर यूनिट की गड़बड़ है या फिर इन जनरल जो 1.4 का बोके है वो थोड़ा वीक है यहाँ पर। अब वाइड एंगल कैमरा में honor X9b की इमेज बिलो एवरेज लग रही है, कलर्स बहुत ही ब्लैंड है। रियलमी में शार्पनेस बेटर है पर कलर्स इसके भी कुछ खास नहीं। मेन लेंस से इस पिक्चर में honor X9b ने बेटर कलर्स निकाले हैं। अब 2x में भी honor X9b के कलर नेचुरल लग रहे हैं और रियलमी के बूस्टेड, पर भाई शार्पनेस रियलमी की तगड़ी है एकदम। ऑल्सो ये जो कलर का मामला है ना, वो एकदम पर्सनल चॉइस है कि आपको नेचुरल कलर्स पसंद है या फिर आपको थोड़े बूस्टेड कलर्स पसंद है। कौन सा टोन आपको ज्यादा पसंद आ रहा है मुझे नीचे कमेंट्स में बताना। वैसे मैं पर्सनली ऐसी पिक्चर्स प्रेफर करता हूँ कि भाई क्लिक करी और सीधे सोशल मीडिया पे डाल दी, जिसमें एडिटिंग वेडिटिंग का इतना झंझट ना रहे। खैर अब वीडियोस का सीन भी चेक कर लेते हैं।
तो वही साथ में रिकॉर्ड करके फटाफट से कंपेयर भी कर लेते हैं दोनों ही फोन्स को। फ्रंट कैमरा में 30 एफ पी एस रेजोल्यूशन ही अवेलेबल है दोनों कैमरा में, पर लेकिन स्किन टोन में आप क्लियरली फ़र्क देख सकते होगे।
एटलीस्ट मुझे स्किन टोन में फ़र्क नज़र आ रहा है अभी फ़िलहाल शूट करते हुए। बाकी साउंड भी आप एक बार चेक करो कि दोनों फ़ोन्स में कैसा आ रहा है और अलग अलग कलर्स, जो पीछे का ब्लू दिख रहा है आपको बेंच पे, यहाँ पे मेरे फेस का स्किन टोन, ओवर शर्ट का कलर और पीछे के रेड्स। स्किन टोन वाइज मेरे को थोड़ा सा बेटर लग रहा है ऑनर। एक फटाफट से side by side stabilization comparison भी कर लेते हैं दोनों ही फ़ोन्स का। अभी मैं नॉर्मली वॉक कर रहा हूँ और अब मैं करता हूँ थोड़ी सी रनिंग, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि दोनों फ़ोन्स में स्टेबलाइजेशन कैसा है। अब भाई रियलमी की वीडियो थोड़ी स्टेबल लगती है, पर ऑनर के पास भी एक स्पेशल वेपन है जो कि है एआई नॉइस कैंसिलेशन या फिर नॉर्मल नॉइस कैंसिलेशन बोल लो, पर इससे बैकग्राउंड का जो नॉइस है, पीछे गाड़ियों की जो आवाज़ है, वो एकदम मिनिमाइज हो जाती है। अभी मैंने ऑन कर रखा है नॉइस कैंसिलेशन और अभी मैंने ऑफ कर दिया है, तो डिफरेंस आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि बैकग्राउंड से कितना फ़र्क पड़ता है, नॉइस कितनी कैंसिल होती है ऑनर के फ़ोन में। अब मैं वापस से एक और बारी ऑन कर ली है ताकि आपको और अच्छे से आइडिया लग जाए कि ऑनर वर्सेस रियलमी किसमें नॉइस कैंसिलेशन बेटर हो रहा है बैकग्राउंड का। रियलमी में ऐसा कोई स्पेशल फीचर नहीं दे रखा। तो फिलहाल मैं शूट कर रहा हूँ ऑनर के फ्रंट कैमरा से 1080p 30 FPS recording capabilities है इसमें। वॉकिंग टेस्ट कर लेते हैं नॉर्मल। एआई नॉइस कैंसिलेशन फिलहाल ऑन है, लेकिन अब मैं कर लेता हूँ AI noise cancellation on. Background noise I am sure कि काफ़ी ज़्यादा कम हो गया होगा। आप सुनकर बताओ कि आपको फ़र्क लग रहा है कि नहीं। एक बार ऑन करके वापस से दिखाता हूँ, थोड़ी सी टेस्टिंग करते हैं हम वॉइस की और चेक करके आप बताओ कि बैकग्राउंड का नॉइज़ जो है वो कैंसिल हो रहा है कि नहीं, क्योंकि ये जो है फीचर इसका यूएसपी है, बाकी किसी फ़ोन्स में ये वाला फीचर नहीं देखने को मिलता इस सेगमेंट में। तो अब मैंने स्विच कर लिया है रेयर कैमरा पे। ऑनर 4K 30 FPS पर वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पीछे भैया झाड़ू लगा रहे हैं, थोड़ा सा आपको आवाज़ आ रहा होगा बैकग्राउंड का, पर अब मैंने नॉइज़ कैंसिलेशन ऑन कर दिया है तो आपको बैकग्राउंड का आवाज़ आ रहा है कि नहीं मुझे नीचे कमेंट्स में बताना। 4K 30 FPS पर ये वीडियो शूट हो रही है। स्टेबलाइजेशन का भाई ऑप्शन यहाँ पे डेफिनेटली नहीं मिलता 4K पे। बाकी 1080p 60 FPS पर मैंने शिफ्ट कर लिया है। स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन अलग से यहाँ पे मेरे को ऑन करने के लिए नहीं दिखा रहा, नॉर्मल वॉकिंग कर रहा हूँ फिलहाल मैं। आप लोग स्टेबलाइजेशन चेक करो और देखकर मुझे नीचे कमेंट्स में बताओ कि स्टेबलाइजेशन कैसा है इस फ़ोन का। लेकिन अब हम लोग शूट कर रहे हैं realme 12 Pro से। फ्रंट कैमरा में 1080p 30 FPS इसमें भी अवेलेबल है। स्टेबलाइजेशन चेक करो, मैं नॉर्मल वॉकिंग कर रहा हूँ। अब यहाँ पे ऐसा कोई यूनिक फीचर तो नहीं है अलग से जैसे AI noise cancellation, but still आप लोग मेरी वॉइस चेक करो कैसी आ रही है, कैसी साउंड कर रही है, बैकग्राउंड का नॉइस कितना आ रहा है, कोई फ़र्क दिख रहा है आपको ऑनर के ऑडियो में और realme 12 Pro के, मुझे नीचे कमेंट्स में बताओ। अब सेम वीडियो जो है 4K 30 FPS वाली मैं शूट कर रहा हूँ realme 12 Pro पर। बैकग्राउंड में अभी भी थोड़ा थोड़ा आपको नॉइस आ रहा होगा, चेक करो 4K 30 FPS पर नॉर्मल आवाज़ मेरी कैसी आ रही है और स्टेबलाइजेशन कैसा है कैमरा का।
वैसे भाई एक चीज़ जो मिसिंग है ऑनर के फ़ोन में और जो Realme 12 Pro में है वो है स्टेबलाइजेशन। 1080p 60 FPS में यहाँ पे स्टेबलाइजेशन ऑन करने का ऑप्शन मिल जाता है। आराम से आप मेन्यू में ऊपर टच करके ऑन कर सकते हो स्टेबलाइजेशन को।
अब ऑल्दो एक चीज़ तो मैं ये डेफिनेटली बोलूँगा कि जो यहाँ पे मल्टी वीडियो वाला सीन है ना ऑनर में, वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि यहाँ पे आप पीछे के लेंस से और आगे के लेंस से साइमल्टेनियसली शूट कर सकते हो और अलग-अलग लेंसेज को आप रेयर कैमरा के आप जूम इन भी कर सकते हो अगर आप कुछ डिटेलिंग दिखाना चाहते हो सब्जेक्ट की। प्लस यहाँ पे आपको अलग-अलग मोड्स भी मिल जाते हैं अगर आप रेयर कैमरा में ही दो लेंस का यूज़ करना चाहते हो, एक जूम्ड आउट वेरिएंट दिखाने के लिए और एक जूम्ड इन थोड़ा सा फोकस्ड एरिया दिखाने के लिए, तो वो भी यहाँ पर पॉसिबिलिटी है। और ये चीज़ इसको थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट कर देती है अपने सेगमेंट से। एंड लास्टली ऑफ कोर्स यहाँ पे पिक्चर इन पिक्चर मोड तो है ही। इसमें व्लॉगिंग अगर आप कर रहे हो और अपना पीओवी भी दिखाना चाहते हो एंड साथ ही में कि आप कहाँ पर ट्रैवल कर रहे हो या फिर क्या चीज़ एक्सपीरियंस कर रहे हो, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा ईजी रहता है इसमें।
तो वीडियोस आपने अब सारी देख ली, मैंने आपको मेन फीचर्स भी बता दिए, स्टेबलाइजेशन दिखा दिया। <laughs> नहीं सब्सक्राइब करने के लिए वापस से नहीं बोल रहा, कौन सी बेटर लग रही है वो मेरे को बताना नीचे कमेंट्स में कि वीडियो के लिए अगर कोई फ़ोन खरीदना हो तो वो कौन सा इनमें से बेटर रहेगा। खैर अब चलते हैं रात की फोटोज पर। तो शाम ढलते ही ऑनर सेल्फी में फेस को ओवर एक्सपोज कर देता है, वहीं रियलमी में कलर्स बूस्टेड हैं पर फोटो क्रिस्प एंड क्लियर है। इवन यहाँ पे आप बैकग्राउंड ब्लर देखोगे काफी तगड़ा है in comparison to Honor X9b। Also भाई एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो यहाँ पे आप सेल्फीज क्लिक करते हो honor X9b से,
जो ऑनर में बैकग्राउंड ब्लर है ना वो आप एडजस्ट नहीं कर सकते, कम या ज्यादा नहीं कर सकते बैकग्राउंड का ब्लर, सिर्फ और सिर्फ उसको ऑन या ऑफ करने का आपके पास ऑप्शन रहता है यहाँ पर।
ऑल्सो यार रात के टाइम में शार्पनेस मेरे को बिलो एवरेज लगी सेल्फीज की honor X9b की। बाकी कलर्स में फर्क आप खुद चेक कर सकते हो। अगेंस्ट द लाइट में Realme 12 Pro ने काफी शार्प इमेज क्लिक की पोर्ट्रेट मोड से और नॉर्मल मोड में भी पीछे की लाइट की डिटेल्स कैप्चर कर ली, पर honor X9b ने यहाँ पर भी ओवर एक्सपोज कर दिया पीछे की लाइट को। अब लाइट की फोटो क्लिक की मैंने नाइट मोड से, तो दोनों ने ही अच्छे से एक्सपोज किया है लाइट को, पर रियलमी के कलर्स क्लोज टू नेचुरल लग रहे हैं। और 2x की शार्पनेस के बारे में भाई मैं कुछ नहीं कहूंगा, आप ही मुझे नीचे कमेंट्स में बताओ। और यार नाइट पोर्ट्रेट्स में अभी भी honor X9b का बैकग्राउंड ब्लर अच्छे से नहीं कर रहा। शार्पनेस वैसे दोनों की ही वीक थी, पर रियलमी के कलर्स एंड बैकग्राउंड ब्लर यहाँ पे बेटर लग रहा है। वैसे एंगल चेंज करने पर जब लाइट की थोड़ी सी डायरेक्शन चेंज हुई तो रियलमी की शार्पनेस काफी बेटर निकल कर आई। बाकी ह्यूमन पोर्ट्रेट्स अभी सामने से देखने में तो दोनों के ही अच्छे लग रहे होंगे, पर जब जूम इन करते हैं और शार्पनेस देखते हैं तो Realme 12 Pro काफी आगे है honor X9b से। तो अब ओवरऑल सारी टेस्टिंग आपने देख ली है। फोटोज में चाहे सेल्फी शूटर हो या मेन लेंस, डे हो या नाइट, क्लियर विनर है Realme 12 Pro। सेल्फी वीडियो में कलर्स बेटर लगे मुझे honor x9b के। ऑल्सो AI नॉइस कैंसिलेशन तगड़ा फीचर है और मल्टी वीडियो काफी यूजफुल लगा मुझे। पर यार honor x9b के मेन लेंस में कोई स्टेबलाइजेशन नहीं मिलता, जिसके चलते वीडियोस थोड़ी शेकी आती हैं और फोटोज की शार्पनेस भी कंपैरेटिवली कम रहती है। वहीं Realme में स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन अवेलेबल है, तो भाई मेरे हिसाब से कैमरा के लिए ओवरऑल काफी रिलायबल ऑप्शन है realme 12 Pro। बाकी honor x9b का कैमरा आउटपुट 25,000 की रेंज में मुझे बिलो एवरेज लगा। ऑल्दो परफॉर्मेंस वाइज ये थोड़ा सा बेटर था realme 12 Pro से। उसका वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। पूरी डिटेल टेस्टिंग करी थी मैंने इनकी। खैर आप क्या सोचते हो इन दोनों डिवाइसेस के बारे में, मुझे नीचे कमेंट्स में बताओ और मैं आप लोगों को मिलता हूँ नीचे कमेंट्स में ही।